Hello guys, welcome to Engineering Hotspot. मैं विपिन लोधवाल आप लोगों को कल जैसा कि मैंने आपको पढ़ाया था जो, जो AAI-ATC 2023 shift 1 के हमने 10 क्वेश्चंस डिटेल में सॉल्व किए थे जनरल नॉलेज के। आज हम AAI-ATC 2023 के शिफ्ट 2 के 10 क्वेश्चंस को डिटेल में सॉल्व करेंगे, उसके PYQs का हम सॉल्व करेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, हमारे जो चैनल है उसने AAI-ATC junior executive की Test Series लॉन्च कर दी है, जो कि आपको मात्र तीन सौ रुपये में अवेलेबल हो जाएगी। साथ ही 1 ईयर वैलिडिटी के साथ इसमें 221 टेस्टेज है, जो कि इंडिया के बेस्ट टीचर्स के द्वारा बनाए गए हैं। तो जल्दी से आप हमारी ऐप को डाउनलोड कीजिए और इन टेस्टों को लीजिए। चलिए हम पहले चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। In which of following state did Microfinance Institution Network MFIN launch a series of free medical health camps in 18 flood affected districts in September 2022? जो MFIN है उसने एक सीरीज लॉन्च की थी फ्री मेडिकल हेल्थ कैंप्स की 18 फ्लड अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स में सितंबर 2020 में। वो किस स्टेट के अंदर लॉन्च की थी? इसमें फर्स्ट ऑप्शन है मेघालय, सेकंड ऑप्शन है बिहार, तीसरा ऑप्शन है Jharkhand and fourth option is Assam. तो जो आपका आंसर होगा वो होगा आसाम। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। 15 सितंबर 2022 को MFIN और एक RBI की एक रिकॉग्नाइज्ड सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन था जिसने मिलकर की इसको लॉन्च किया था, जो कि असम के 18 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर लॉन्च की गई थी, जो कि फ्लड अफेक्टेड थे। साथ ही एम स्वास्थ्य, एम स्वास्थ्य इसके अंदर इनका पार्टनर था। अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं MFIN के बारे में। MFIN है क्या? MFIN के प्रेजेंटली जो CEO है वो है आलोक मिश्रा। आलोक मिश्रा इसके प्रेजेंटली CEO है। अगर आपसे पूछा जाए कि MFIN के प्रेजेंटली CEO कौन है तो आप बेझिझक बता सकते हैं आलोक मिश्रा। साथ ही जो MFIN है वो एक प्रीमियर इंडस्ट्रियल एसोसिएशन है जो कि पॉलिसीज बनाता है, स्टैंडर्ड पॉलिसीज बनाता है बिजनेस के लिए। चलिए दूसरे क्वेश्चन पर आते हैं। Identified the cnidarian that is correctly matched with its common name. आपको मैंने पहले भी बताया था कि एक फाइलम एक जाति को बोला जाता है, तो इसी तरीके से जो निडेरियन है वो भी एक जाति है, फाइलम है। Identify the cnidarian that is correctly matched with its common name. Adamsia sea pen, Gorgonia sea anemone, Physalia Portuguese man of war और पेनेटुएला सी फैन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा Physalia Portuguese man of war. Physalia जो कि जैसे कि आपने देखा होगा जेलीफिश, जेलीफिश जो होती है उसी की शेप में होता है पाइसालिया, जो कि एक प्रकार का जलीय जीव होता है। जो निडेरियन है वो जलीय जीवों की एक जाति होती है। तो इसके अंदर राइट आंसर आपका पैसालिया होगा। जेलीफिश की तरह दिखता है ये, ये 30 से 40 मीटर फीट तक लंबे भी हो सकते हैं। साथ ही इनका जो डंक होता है वो जहरीला होता है। ये दूसरी जो मछलियाँ होती हैं उन्हें डंक के द्वारा उनका शिकार करते हैं। Question number three, in which year did the University Grant Commission Act come into force? आपने नाम सुना होगा यूजीसी। हमारे यहाँ जो भी यूनिवर्सिटीज होती हैं वो यूजीसी के अकॉर्डिंग चलती हैं। यूडीसी यूजीसी उनकी पॉलिसीज बनाता है। साथ ही आपने देखा होगा यूजीसी उनको फंड प्रोवाइड करवाता है, उनके अंदर कोऑर्डिनेशन का काम यूजीसी करता है, डिटर्मिनेशन का और मेंटेनेंस का, और उनके अंदर स्टैंडर्ड बनाने का काम यूजीसी का होता है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का। तो जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है वो आता है Ministry of Human Resources and Development के अंडर में, साथ ही and higher education, HRD ministry आपने सुनी होगी, उसके अंडर में यूजीसी आता है। जो यूजीसी एक्ट था वो आया था आपके 1956 के अंदर। इसके अंदर जो ऑप्शन दे रखे हैं 1954, 1950, 1956 एंड 1952, इसके अंदर आपका करेक्ट आंसर होगा 1956। Come to the next question. Article 148 of the Constitution of India guides towards the appointment of, जो आर्टिकल 148 है, अनुच्छेद है आपका 148 भारतीय संविधान का, वो किसके अपॉइंटमेंट के बारे में बताता है? इसके ऑप्शंस है finance commissioner, attorney general of India, election commissioner, comptroller and auditor general of India. आपने अगर संविधान को पढ़ा होगा, वैसे पढ़ना चाहिए, हमारे हमें अपने देश के संविधान का हमेशा मालूम होना चाहिए, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं तो जो कॉमन चीज़ है वो तो हमें पता ही होनी चाहिए। जैसे कि हमारे जो मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स है, जो हमारी केंद्र सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में, स्टेट गवर्नमेंट के बारे में, ये सब चीज़ें छोटी मोटी हमें पता होनी चाहिए। इसके जो हमारे संविधान है उसके 22 भाग है, उसमें से जो पांचवा भाग है, फिफ्थ पार्ट, उसके अंदर केंद्र सरकार के बारे में बता रखा है। उसी के अंदर एक आता है हमारे comptroller and auditor general of India, article 148 के अंडर में। कंट्रोल, अब आप पूछेंगे comptroller and auditor general of India होता कौन है? Actually control comptroller and auditor general जो होता है, आप इसे अकाउंट्स का हेड कह सकते हैं इंडिया का, अकाउंट्स हेड इसे बोल सकते हैं आप ऑल ओवर इंडिया का। असल में ये सरकार के जो भी काम होते हैं, जो भी पॉलिसीज होती है, जो भी सरकार फंड फंड रिलीज करती है, उन सबका लेखा जोखा comptroller and auditor general of India के द्वारा रखा जाता है, जिसको हम कैग भी बोलते हैं। ये अपने प्रतिवेदन पेश करती है। समितिज बनी होती है संसद के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर कुछ कमिटीज बनी होती है, उनके सामने ये अपनी जो है इसको पेश करती है, अपने ब्यौरा पूरा लेखा जोखा देती है। उसके अंदर प्रेजेंटली जो हम हमारे कैग हैं उनका नाम है श्री गिरीश चंद्र मुर्मू।
गिरीश चंद्र मुर्मू प्रेजेंटली ये कैग ऑफ इंडिया है। इससे पहले ये फर्स्ट इनॉग्रल एलजी भी रहे हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर भी रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर के। जब जम्मू कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना गया बनाया गया था तो ये उसके पहले एलजी भी रहे हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। 2020 में इन्हें भारत का कैग बनाया गया, उसके बाद से लगातार यही हमारे controller and auditor general of India है। एक सवाल और निकल के आता है कि भारत का पहला कैग कौन था, first controller and auditor general of India, तो वो उनका नाम है वी नरहरि राव। वी नरहरि राव भारत के पहले कैग थे, आज़ाद भारत के पहले controller and auditor general of India थे। और जो अभी प्रेजेंट में गिरीश चंद्र मुर्मू है वो भारत के fourteenth fourteenth controller and auditor general of India है। Controller and auditor general of India को इंडिया के प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। Question number five, who is the awardee of Major Dhyan Chand Khel Ratna award 2022? जो मेजर ध्यान ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है 2022 का, उस वो किसे दिया गया है? इसमें आपके ऑप्शंस दे रखे हैं Eldhose Paul, are Praggnanandhaa, Sharath Kamal Achanta, Avinash Mukund Sable. तो राइट आंसर होगा इसका शरत कमल अचंता। अभी आपने देखा होगा कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे हमारे यहाँ पर, तो कॉमन जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उसके अंदर जो शरत कमल थे उन्होंने टेबल टेनिस के अंदर, ये 40 साल के एक टेबल टेनिस प्लेयर हैं, 40 साल के काफ़ी उम्र दराज टेनिस टेबल टेनिस प्लेयर है, इन्होंने तीन गोल्ड तीन गोल्ड और एक सिल्वर कॉमनवेल्थ में अपने नाम किया था। साथ ही थोड़ा सा हम इसके बारे में भी जान लेते हैं कि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड क्या है। आपने सुना होगा पहले एक अवार्ड था हमारे यहाँ पर राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था। उसी का नाम बदलकर 2021 में कर दिया गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। सरकारें आती है तो अपने अपने मन मुताबिक बदलाव भी लाती है, उसी तरीके से इस जो अवार्ड था उसका नाम भी बदल कर काफ़ी इसका विरोध भी हुआ था। तो सरकार द्वारा ये भी कहा गया था कि किसी खेल के क्षेत्र में अगर दिया जा रहा है तो किसी खेल के विशेष व्यक्ति के नाम पर ही इस अवार्ड का नाम होना चाहिए, इसलिए इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किया गया था। मेजर ध्यानचंद को आप जानते ही होंगे, हॉकी के काफ़ी बड़े प्लेयर थे, इनको हॉकी का जादूगर भी कहा जाता था। साथ ही जब ये पहली बार ये अवार्ड शुरू हुआ था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड नाम से, तो पहली बार ये दिया गया था विश्वनाथ आनंद, अगर आपने नाम सुना हो, चेस के काफ़ी बड़े प्लेयर हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया था पहली बार राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड नाम से 1991-92 के अंदर। अब तक टोटल अट्ठावन बार यह अवार्ड दिया जा चुका है।
Match the columns, columns को मिलाना है, हमें देखना है। यहाँ पर आपकी कुछ रिवर्स लिखी हुई हैं और इधर उनका ओरिजिनल लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इंडस रिवर। आपने नाम सुना होगा, सिंधु नदी का नाम आपने सुना होगा, जो कि जो सिंधु नदी है वो मानसरोवर तिब्बत से निकलती है। मानसरोवर झील का नाम आपने सुना होगा, तिब्बत के अंदर पड़ती है, वहाँ से निकलती है और भारत में होती हुई ये पाकिस्तान के अंदर चली जाती है। इस पर सिंधु जल समझौता भी हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में 1960 के अंदर। तो सिंधु नदी का ओरिजिन है मानसरोवर तिब्बत से। दूसरी है गोदावरी, गोदावरी नदी। गोदावरी नदी निकलती है हमारे नासिक से, नासिक महाराष्ट्र से। ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, साथ ही इसको दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है। गंगा के बाद सबसे लंबी नदी अगर भारत में कोई है तो वो गोदावरी नदी है। इसके बाद आती है कावेरी। कावेरी नदी हमारी निकलती है कुर्ग कर्नाटक से। और चौथे नंबर की आती है हमारे नर्मदा, जो कि निकलती है अमरकंटक की पहाड़ियों से। अमरकंटक पहाड़ियों का नाम आपने सुना होगा, ये मध्य प्रदेश में पड़ती है। तो मध्य प्रदेश के अमरकंटक की पहाड़ियों से नर्मदा नदी निकलती है। एक चीज और मैं आपको नर्मदा के बारे में बता देता हूँ कि जो नर्मदा नदी है, जो नर्मदा नदी है ये, और एक नदी है आपकी तापी, ताप्ती ये भी बोला जाता है, इसे तापी भी बोला जाता है। जो ये दोनों नदियां हैं, ये दोनों ऐसी नदियां हैं जो कि जाकर सीधे अरब सागर में गिरती है। भारत की बाकी सभी नदियां बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है, उनका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है, पर नर्मदा और ताप्ती का जो मुहाना है वो अरब सागर के अंदर है। तो अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए, जैसे कि आपसे नदियों के बारे में पूछा गया है, नदियों के ओरिजिन के बारे में पूछा गया है, तो ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि भारत की कौन सी ऐसी नदियां हैं या फिर नर्मदा नदी की ऐसी क्या विशेषता है। तो इसकी विशेषता यह है कि ये जाकर गुजरात के रास्ते सीधे अरब की खाड़ी में जाकर, अरब सागर में जाकर मिलती है। Question number seven, which of following leucoplast store oils and fats. इनमें से कौन सा ल्यूकोप्लास्ट ऑयल और फैट को स्टोर करता है? न्यूक्लियोप्लास्ट, एमाइलोप्लास्ट, एलाइयोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट। तो इसके अंदर जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा एलाइयोप्लास्ट। ये जो सेल्स होती हैं, सेल्स की जो परत होती है, लेयर्स होती है, उनके अंदर प्रेजेंट होता है एलाइयोप्लास्ट, और ये ऑयल को और फैट को स्टोर करता है, स्टार्च को स्टोर करता है। आपने देखा होगा प्लांट्स के अंदर ये होता है, साथ में उस जगह पर पाया जाता है जहाँ पर फोटो फोटोसिंथेसिस की जो प्रक्रिया होती है वो नहीं की होती है। Which of the following Harappan site was excavated in 1960s under the guidance of B K Thapar? जो बी के थापर थे उनके, आपने हड़प्पा का नाम तो सुना ही होगा, हड़प्पा मोहनजोदड़ो ये आपने सुना होगा, सिंधु घाटी सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता की तीन राजधानियां मानी जाती है, एक हड़प्पा, एक मोहनजोदड़ो, और दशरथ शर्मा ने कालीबंगा को भी उसकी तीसरी राजधानी कहा है। तो इसमें सवाल है हमारे which of following Harappan site की कौन सी हड़प्पन साइट जो थी वो 1960 में बी के थापर के निर्देशन में जिसका उत्खनन किया गया। तो ऑप्शंस दे रखे हैं हड़प्पा, कालीबंगा, लोथल, मोहनजोदड़ो। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा कालीबंगा। कालीबंगा का आपने नाम सुना होगा, राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के अंदर पड़ती है। और जैसा कि आप जानते हैं कि का-, यहाँ से काले रंग की चूड़ियाँ मिली थी, काले रंग की चूड़ियाँ मिली थी, उसके नाम पर इसका नाम कालीबंगा रखा गया। साथ ही A N Ghosh, A N Ghosh के द्वारा उन्नीस सौ बावन में कालीबंगा को खोजा गया था, जिसके बाद उन्नीस सौ साठ में B K Thapar, B K Thapar, B B Lal, इनके द्वारा यहाँ पर उत्खनन का कार्य किया गया, खुदाई का कार्य किया गया, जिसके अंदर की यहाँ पर अलग-अलग तरीके की चीज़ें मिली, जो इनके बारे में हम डिटेल से बाद में पढ़ेंगे, जिनके बारे में आपको पूरी डिटेल दी जाएगी। साथ ही एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि जैसा कि अपन ने लोथल के बारे में पढ़ा था, उसी तरीके से कालीबंगा में भी सिटियों को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर रखा था। यहाँ पर नालियाँ वगैरह सब, जो यहाँ का, अ, नगर का आप स्ट्रक्चर देखोगे तो बड़ा ही आज से भी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट इन जगहों पे देखने को मिलता है। इनके बारे में पढ़िएगा, बड़ा मज़ा आएगा, अच्छी चीज़ें हैं, हमारे हिस्टोरिकल प्लेसेस के बारे में हमें नॉलेज होनी भी चाहिए। The reformer Henry Vivian Derozio was associated with, जो रिफॉर्मर थे हेनरी विवियन डिरोजियो, वो किससे एसोसिएटेड थे? हमारे ऑप्शन है Akali movement, Ahmadiyya movement, Young Bengal movement, Shuddhi movement. जो हेनरी विवियन डिजोरियो, डिरोजियो थे वो यंग बंगाल मूवमेंट से एसोसिएटेड थे, कि बंगाल के अंदर एक मूवमेंट चला था यंग बंगाल मूवमेंट, उससे हेनरी, इनका पूरा नाम था हेनरी लुइस विवियन डिरोजियो, जो कि इस यंग बंगाल मूवमेंट से जुड़े हुए थे। बड़ी ही कम उम्र में, बाईस साल की उम्र में इनका निधन हो गया था। साथ ही ये एक पोएट भी थे और जो हिंदू कॉलेज था बंगाल का, हिंदू कॉलेज के अंदर ये असिस्टेंट हेडमास्टर भी रहे थे। Which of the following is not one of the three major types of indigenous wild silks produced in Assam? जो असम के अंदर सिल्क प्रोड्यूस, आपने सुना होगा असम का सिल्क बड़ा ही फेमस है, वहाँ के सिल्क हमारे यहाँ से एक्सपोर्ट भी होता है काफ़ी बड़े पैमाने पे। तो वहाँ पर जो वैरायटी पाई जाती है, तीन तरह की वैरायटी पाई जाती है असम के सिल्क की, उसके अंदर इनमें से कौन सी वाली वैरायटी नहीं है? Warmari silk, Kosaya pat, white pat, golden muga silk. तो जो इसका आंसर होगा, करेक्ट आंसर इसका होगा कोसया पैट। दरअसल वाल वार्म एरी सिल्क असम में पाया जाता है, वाइट पैट भी वहाँ पाया जाता है और गोल्डन मुगा सिल्क भी वहाँ का काफ़ी फेमस है, बड़ा फेमस है। पर जो कोसया पैट है वो भी एक प्रकार का सिल्क ही है, ये इंडिया और चाइना में प्रोड्यूस किया जाता है, इंडिया एंड चाइना के अंदर प्रोड्यूस किया जाता है। पर ये असम का असम के जो तीन मेन मेजर टाइप के सिल्क है उनके अंदर इसकी काउंटिंग नहीं होती है। तो जैसा कि आज हमने देखा इसके बारे में, जो शिफ्ट टू था उसके पेपर के टेन क्वेश्चंस देखे, उनको सोल्व किया, उनकी डिटेल जानी। हम आगे भी आपके लिए वीडियोस लेकर आएंगे जिनके अंदर की आपको बड़ा ही अच्छा लगेगा उनको देखने के बाद। और आप हमारी जो ऐप है उसको इंस्टॉल कीजिए, जो कि आपको गूगल प्ले पे भी मिल जाएगी और गूगल ऐप स्टोर पे भी मिल जाएगी। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। बाय।